नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 22 फरवरी 2022 के daily news analysis current affairs discussion में आपका स्वागत है। तो देखते हैं आज कौन कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज है। भाई लालू प्रसाद यादव जी को फिर से पाँच साल की सजा हो गई है। ये जो चारा घोटाला था, फॉडर स्कैम था, इसके अंदर बहुत सारे छोटे छोटे केसेस थे, तो पांचवें फॉडर स्कैम केस में फिर से इनको पाँच साल की सजा हो गई। इस पर्टिकुलर न्यूज को समझेंगे। ओवरऑल वैसे मैं बता दूँ कि अभी हॉस्पिटल में इनकी तबीयत काफी खराब है, मल्टीपल डिजीज से गुजर रहे हैं, बूढ़े हो गए हैं, लेकिन हॉस्पिटल से ही इन्होंने अपनी हियरिंग को you know virtually attend किया। नेक्स्ट, मोदी जी का यहाँ पे अनाउंसमेंट आया है कि यूनियन बजट में जो भी अनाउंसमेंट हुए हैं उससे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को इंप्लीमेंट किया जाएगा। कैसे इंप्लीमेंट किया जाएगा इस न्यूज को देखेंगे। पाकिस्तान की सरकार ने इंटरनेट लॉस को टाइटन कर दिया है और सोशल मीडिया यूजर्स अगर इंडिविजुअल्स खासकर पॉलिटिशियंस या फिर बड़े लोगों के अगेंस्ट किसी भी प्रकार का कोई स्टेटमेंट करते हैं तो उनको पकड़ के जेल में डाला जा सकता है, इल्जाम वगैरह लगाए जा सकते हैं, ये सब चीजें। सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन फाइल हुई है और इस पिटीशन ने यह बोला है कि चूँकि हमारे देश के नागरिकों को फंडामेंटल Rights मिले हुए हैं, इन देश के नागरिकों को फंडामेंटल Duties भी याद रहनी चाहिए। फंडामेंटल Duties को मॉरली नहीं लीगली आप कह लो एप्लीकेबल कराना चाहिए। क्योंकि जब प्रोटेस्टर्स हमारे देश में प्रोटेस्ट करते हैं तो उनको ये तो याद रहता है कि उनके पास फंडामेंटल Rights हैं, लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि उनके पास फंडामेंटल Duties भी हैं जो कि उनको निभानी है। तो बस Rights करके दूसरों का जीना हराम करो, लेकिन at the same point of time अपनी फंडामेंटल Duties भूल जाओ। तो सुप्रीम कोर्ट की ये पीढ़ियाँ क्या बोलती है कि फंडामेंटल Duties को भी इन्फोर्स कराना उतना ही जरूरी है। नेक्स्ट, व्लादिमीर पुतिन का कुछ ऐसा प्लान निकल के आ रहा है कि भाई यूक्रेन रेबल टेरिटरीज जल्दी ही इंडिपेंडेंट कर दी जाएँगी। ठीक है, अब ये एक बड़ा ही डिस्टर्बिंग अनाउंसमेंट है, क्योंकि अभी मैं नक्शे में भी आपको रेबल टेरिटरीज दिखाऊँगा और मैं पहले भी कई बार दिखा चुका हूँ। जो डोनेस्क और लुहांस्क के आसपास के जो इलाके हैं, डॉनबास का जो ग्रेटर रीजन है, वहाँ पे ओवरऑल जो रशियन रेबल्स हैं वो बहुत लंबे समय से रशिया से गुहार लगा रहे हैं कि हमें इस टेरिटरी में ऑटोनॉमस कर दिया जाए। मिन्स्क प्रोटोकॉल के थ्रू यही कहने की कोशिश की गई थी, लेकिन शायद अब व्लादिमीर पुतिन ये अनाउंस कर दें कि ये टेरिटरीज अब से इंडिपेंडेंट। Let's see क्या निकल के आता है, क्या न्यूज है। और इंडिया ईयू टाइज के रिस्पेक्ट में एक न्यूज है, इन सारे न्यूज़ को हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है कर दीजिए। If possible for you please click the join button. Join button दबाने से खासा मदद मिलती है। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे दिया हुआ है। बहुत सारे लोगों से बहुत सारे लोगों की डिमांड से NCERTs की वीडियो नहीं आ रही, तो I will try my best to upload two NCERTs videos today. शाम तक मैं कोशिश करूँगा दस बजे तक आपको एनसीईआरटी की दो वीडियोस मिल जाए। ठीक है, और अगर आपके पास कोई खुद का व्यू पॉइंट हो आज की न्यूज से रिलेटेड तो वो भी आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आज का वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं, इनविंसिबल।
इनविंसिबल मतलब इसको कोई हरा नहीं सकता, टू स्ट्रांग और पावरफुल टू बी डिफीटेड, मतलब इतना सशक्त और बलशाली है कि उसको पराजित नहीं किया जा सकता। तो यहाँ पे सेंटेंस में यूजेज क्या है, last year the company seemed looked invincible, मतलब पिछले साल तक तो कंपनी इतनी स्ट्रांग लग रही थी कि ये प्रॉफिट्स कमाएगी कमाएगी, नुकसान में नहीं जाएगी, लेकिन इस साल but in recent weeks has begun to have problem, मतलब पिछले कुछ हफ्तों में इस कंपनी में कुछ प्रॉब्लम्स होने लगी है, बैलेंस शीट बिगड़ने लगी है, लॉसेस की तरफ जाने लगी है। तो इनविंसिबल मतलब बहुत ताकतवर जिसको हराया नहीं जा सकता है। जैसे for example Ram is invincible as far as IIT entrance exam is concern, मतलब राम इतना ज्यादा टैलेंटेड और पढ़ा लिखा है कि भाई आईआईटी के एग्जाम में बैठेगा तो वो क्वालिफाई कर ही लेगा। तो ये होता है इनविंसिबल का मतलब, मतलब जिसको हराया ना जा सके, जो सक्सेसफुल हो ही जाएगा। ठीक है भाई, पहले न्यूज की तरफ चलते हैं। Lalu gets five year jail in fifth fodder scam case. एक सीबीआई की स्पेशल कोर्ट ने राष्ट्रीय जनता दल के जो चीफ है लालू प्रसाद यादव, उनको पाँच साल का जेल टर्म सुनाया है और साठ लाख का फाइन इनके ऊपर इंपोज किया है। ठीक है, एनिमल हस्बेंड्री डिपार्टमेंट स्कैम, जिसको कॉमनली फॉडर स्कैम कहा जाता था, चारा घोटाला कहा जाता था, जिसमें बहुत सारे अलग अलग केसेस थे। इन अलग केसेस को छोटे छोटे केसेस में क्लब किया गया था। फॉडर स्कैम में टोटल 55 केसेस थे। इन 55 केसेस को क्लब करके छोटे छोटे केसेस में किया गया कंसोलिडेट। और इन केसेस में ऐसा बोला गया था कि 1992 से लेकर 1995 के बीच में, याद रखिएगा उस समय पे बिहार एक ही था, उसके बाद बिहार से स्टेट अलग हुआ है, तो साढ़े नौ सौ करोड़ रुपए का स्कैम था ये टोटल। पचपन अलग अलग केसेस थे। इन पचपन केसेस को छोटे छोटे केसेस में सेग्रीगेट किया गया था। चार केसेस में ऑलरेडी लालू यादव को रिस्पॉन्सिबल माना जा चुका है, वो आधा टर्म उसका मिना भी चुके हैं। पाँचवें केस में ओवरऑल फिर से लालू यादव को सैंतीस और लोगों के साथ पाँच साल की जेल की सजा सुना दी गई है। इस पाँचवें फॉडर केम, फॉडर स्कैम केस में 139.35 करोड़ का घोटाला था। दोरांदा ट्रेजरी से यह घोटाला किया गया था, ऐसा बोला था 15 फरवरी 2022 को सीबीआई कोर्ट के जज एस के शशि ने। समझ गए? तो अच्छा, सिर्फ ये पाँच केसेस नहीं जिसमें लालू यादव फंसा, एक और छठा केस चल रहा है जिसमें भागलपुर ट्रेजरी से पैसा निकाला गया है। तो लालू प्रसाद यादव जी का जेल के साथ जो रोमांस ऐसा लग नहीं रहा कि जल्दी खत्म होने वाला है। फिलहाल के लिए ये बेल पे है, मल्टीपल डिजीज से सफर कर रहे हैं। Rajendra institute of medical sciences Ranchi में इनको एडमिट किया गया है, इनका वहाँ पे इलाज चल रहा है। मंडे को जब जज के सामने हियरिंग हो रही थी तो ये वर्चुअली मतलब ऑनलाइन मोड में प्रेजेंट थे उस हियरिंग में। अब जब ठीक हो जाएँगे, हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो जाएँगे तो ही भले ये जेल जाएँ। अभी जब तक तबीयत खराब है तब तो ऑब्वियस सी बात है ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स में इनको जेल में ही रखा जाएगा। और भी कुछ लोगों के ऊपर इल्जाम लगाए, बिहार के फॉर्मर एमपी जगदीश शर्मा, उस समय पे public account committee chairman Dhruv Bhagat, AHD secretary Beck Julius, AHD director K M Prasad, इन सबको भी यहाँ पे एक्यूज किया गया। कर क्या रहे थे इस चारे घोटाले में? तो एनिमल हस्बेंड्री डिपार्टमेंट के लोग क्या कर रहे थे कि जो चारा होता है ना, या फिर कह लीजिए दो दवाइयाँ होती हैं जानवरों की, कैटल की जो दवाइयाँ होती हैं, उसका जो चारा होता है, उसका आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन का जो इक्विपमेंट होता है, इसके फर्जी बिल बनाते थे। बिल इस बात का बनाते थे कि हाँ भाई ओवरऑल हमें पैसा मिलेगा, और इस पैसे से हम हमारे कैटल का लाइव स्टॉक का ध्यान रखेंगे। बट एक्चुअली में वो पैसा ये लोग खा लेते थे फर्जी बिलों के थ्रू। एक्चुअली में लाइव स्टॉक के मेंटेनेंस के लिए कोई पैसा खर्च नहीं हो रहा था, ये पॉलिटिशियंस पैसा खा रहे थे। ठीक है, तो ये पूरा का पूरा स्कैम था। स्कैम लंबे समय से चल रहा है, उन्नीस सौ बानवे से लेकर उन्नीस सौ पंचानवे के बीच का स्कैम है। आज हम कहां 2022 में चल रहे हैं, लगभग 28-30 साल पुरानी बात है। तो ये एक न्यूज थी GS paper four, utilisation of public funds, challenges of corruption, इस रिस्पेक्ट में न्यूज आपको काम आएगी। Next, lavender cultivation in Ramban. Lavender देखिए एक प्रकार का फ्लावर होता है पर्पल कलर का, इसमें एक अलग सी एरोमा निकल के आती है। तो union ministry of state for prime minister office Jitendra Singh साहब ने यह अनाउंस किया है कि केंद्र की सरकार प्लान बना रही है कि जम्मू एंड कश्मीर के रामबन डिस्ट्रिक्ट में पर्पल रेवोल्यूशन लेके आया जाएगा और इस पर्पल रेवोल्यूशन के अंदर इन इलाकों में Lavendar cultivation को प्रमोट किया जाएगा। मतलब इस फूल के कल्टीवेशन को प्रमोट किया जाएगा under C S I R triple I M aroma mission through the ministry of science and technology. Aroma mission क्या है? तो देखिए भाई, कुछ ऐसे स्पेसिफिक प्लांट्स होते हैं जिनमें एक अलग ही प्रकार की खुशबू आती है और ये जो खुशबू वाले प्लांट्स होते हैं ना, इनको नाना प्रकार के पर्पसेस के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। इनको मेडिसिन पर्पसेस के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है, इनको इत्र, सेंट, परफ्यूम वगैरह, डिओड्रेंट बना, बनाने के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है, इनको किसी पर्टिकुलर चीज में फ्लेवर देने के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो नाना प्रकार की आप कह लो एंड यूजेजेस होते हैं। ओके, इन एरोमेटिक प्लांट्स के। लेवेंडर भी एक एरोमेटिक प्लांट है। तो लेवेंडर को उगा के पर्पल रेवोल्यूशन लाया जा रहा है जम्मू एंड कश्मीर की रामबन डिस्ट्रिक्ट में, और इससे वहां के यूथ को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, ओवरऑल जो लोकल इकोनॉमी है उसको बूस्ट मिलेगा वगैरह वगैरह। यहाँ पे बातें हैं। डोडा और रियासी डिस्ट्रिक्ट में 500 यूथ ने ऑलरेडी पर्पल रेवोल्यूशन से बेनिफिट उठाया है, उनकी इनकम बढ़ी है। तो आप कह सकते हो कि जो पर्पल रेवोल्यूशन है अंडर एरोमा मिशन, यहाँ पे फार्मर्स को फ्री लेवेंडर सैपलिंग्स दी जाती है। पहली बार डोडा डिस्ट्रिक्ट में दी गई थी जम्मू एंड कश्मीर में। जो लोग पहले से ही इसके कल्टीवेशन इन्वॉल्व है उनको एक सैपलिंग का पांच से छह रुपए देना पड़ता है। जो शुरू कर रहे हैं उनको फ्री में सैपलिंग बांटी जाती है सरकार के द्वारा। तो भाई एग्रो इकोनॉमी को आगे बढ़ाना based on domestic aromatic crop, ये एरोमा मिशन का टारगेट है। दो एजेंसीज इसमें इन्वॉल्व है इसको इंप्लीमेंट करने के लिए, एक है Indian Institute of Integrative Medicine Jammu और एक है Council of Scientific and Industrial Research. ये दो एजेंसीज मिलके इस पर्टिकुलर आप कह लो एरोमा मिशन को इंप्लीमेंट कर रही हैं। CSIR ने एरोमा मिशन को लॉन्च किया था with the objective of bringing transformative changes in the aroma sector. Agriculture, processing और प्रोडक्ट डेवलपमेंट में यहाँ पे CSIR इन्वॉल्व होगा, जिससे एरोमा इंडस्ट्री बढ़े, और एरोमा इंडस्ट्री बढ़ेगी तो ऑब्वियस सी बात है जो लोग इन एरोमेटिक प्लांट्स को उगा रहे हैं उनकी कमाई भी बढ़ेगी, उनको एम्प्लॉयमेंट भी मिलेगा।
इन एरोमेटिक क्रॉप्स को इस्तेमाल किया जाता है एसेंशियल ऑयल्स में, ये मैंने आपको बता ही दिया, परफ्यूम इंडस्ट्री में, मेडिसिन सेक्टर में। और इंडियन फार्मर्स अगर इस एरोमेटिक इंडस्ट्री को, इस एरोमेटिक प्लांट्स को इंडिया के अंदर ग्रो कर पाते हैं तो आगे आने वाले समय में दुनिया भर की जो रिक्वायरमेंट्स एरोमेटिक प्लांट्स की, एरोमेटिक प्रोडक्ट्स की, वो इंडिया पूरा कर सकता है, इससे काफी पैसे भी कमा सकता है। जिस पेपर टू गवर्नमेंट पॉलिसीज में न्यूज काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है, fundamental duties must be enforced says plea in Supreme Court. भाई सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र की सरकार और राज्य की सरकार से बोला है, क्या बोला है? रिसेंटली ही सुप्रीम कोर्ट में ओवरऑल एक पिटीशन फाइल हुई है और इस पिटीशन ने यह बोला है कि भाई इंडिया में इतनी जगह पे प्रोटेस्ट होते हैं, काम वगैरह बंद हो जाता है, तो जो लोग हैं ना, उन लोगों को यह रिमाइंड कराने की भी जरूरत है कि अगर आपके पास फंडामेंटल Rights है तो आपके पास फंडामेंटल Duties भी हैं। और इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र और राज्य की सरकार को इंस्ट्रक्शन दिया कि आप अपने अपने स्टेट्स में फंडामेंटल Duties को भी इंप्लीमेंट करो, लोगों को यह याद दिलाओ कि भाई पैट्रियोटिज्म भी उतना जरूरी है, यूनिटी ऑफ द नेशन भी उतनी जरूरी है, कॉम्प्रिहेंसिव वेल डिफाइंड लॉज भी उतने ही जरूरी है। यहां पे भगवत गीता की याद दिलाते हुए ड्यूटी के इंपॉर्टेंस को पॉइंट आउट करने की कोशिश की गई है। सोवियत कॉन्स्टिट्यूशन को कोट किया गया, चाइना जो इतना बड़ा सुपर पावर बना है उसको यहां पे कोट किया गया है। और इन सब एग्जाम्पल्स के थ्रू क्या एसर्ट किया जा रहा है, ये एसर्ट किया जा रहा है कि सोवियत यूनियन हो गया, चाइना हो गया, भगवत गीता हो गया, इसमें लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी पे भी ध्यान दिया जाता है। हमारे यहाँ पे क्या है, आर्टिकल अगर 51 A of the Indian constitution देखो तो उसमें 11 फंडामेंटल Duties हैं और ये 11 फंडामेंटल Duties हमारे देश के लोगों को याद दिलाती हैं कि आपको क्या करना है, आपके ऊपर क्या मॉरल ऑब्लिगेशंस हैं। ये आपके सामने लिखी हुई 11 फंडामेंटल ड्यूटी। पहली, अबाइड बाय द कॉन्स्टिट्यूशन, दूसरी follow ideas of freedom struggle, तीसरी protect sovereignty and integrity of India, चौथा defend the country and render national services when called upon, पांचवी स्पिरिट ऑफ कॉमन ब्रदरहुड, छठी प्रिजर्व कंपोजिट कल्चर, सातवीं प्रिजर्व नेचुरल एनवायरनमेंट, आठवीं डेवलप साइंटिफिक टेम्पर, नवीं सेफगार्ड पब्लिक प्रॉपर्टी, दसवीं strive for excellence, eleventh duty of all parents guardians to send their children in the age group of 6 to 14 years to school. ये जो पहली 10 फंडामेंटल Duties हैं इनको हमारे संविधान में जोड़ा गया था फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 के थ्रू। और ये जो 11वीं फंडामेंटल ड्यूटी है इसको हमारे संविधान में जोड़ा गया था through eighty sixth constitution amendment act. Okay, और ये फंडामेंटल Duties हमको याद दिलाती हैं, ये part four A of the constitution में पाई जाती हैं, पैट्रियोटिज्म को बढ़ाना, यूनिटी ऑफ द इंडिया को बढ़ाना, लेकिन ये मैंडेटरी नहीं है, they are not essential obligations, they are moral obligations. अब इनको एसेंशियल ऑब्लिगेशन बनाना जरूरी है क्योंकि लोग फंडामेंटल Rights को इंपोज करवाने के लिए तो बवाल मचाते फिरते हैं, लेकिन फंडामेंटल ड्यूटी अपनी उस पूरे के पूरे प्रोसेस में भूल जाते हैं। और इसी के लिए यहां पे एक पिटीशन फाइल हुई है सुप्रीम कोर्ट में।
देखिए क्या लिखा हुआ, the need to enforce fundamental duties arises due to new illegal trend of protest by protesters in the garb of freedom of speech and expression by way of blocking of road and rail routes. तो प्रोटेस्ट होते हैं, रोड रूट ब्लॉक कर दिया, रेल रूट ब्लॉक कर दिया, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन स्पीच को वायलेट किया। जैसे अभी रिसेंटली स्टूडेंट प्रोटेस्ट हो गया था बिहार में, हिजाब रो में जो प्रोटेस्ट चल रहे हैं वो आप देख रहे हो, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट वाले प्रोटेस्ट हुए, ठीक है, प्रोटेस्ट करिए वो जरूरी है, लेकिन इस प्रोटेस्ट के बीच में आपने दूसरों का जीना मुश्किल कर दिया, ठीक है ना, लाइफ को स्टैंड स्टिल पे ले आए, वो आपकी फंडामेंटल ड्यूटी का भी वायलेशन है और दूसरे लोगों के फंडामेंटल Rights का वायलेशन है, ये याद रखना यहाँ पे जरूरी है। तो ये ओवरऑल इसके रिस्पेक्ट में सुप्रीम कोर्ट में प्लेयर फाइल हुई है। Let's see supreme court बाद में क्या बोलता है। अभी के लिए तो सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र की सरकार और राज्य की सरकार को मैटर रेफर किया है कि आप अपने व्यू पॉइंट्स दो और आप क्या कर सकते हो फंडामेंटल ड्यूटीज को इंप्लीमेंट करने के लिए नीचे, ये बताओ। GS paper two fundamental duties और जुडिशरी में चीज आपको काम आएगी। नेक्स्ट, मोदी जी का स्टेटमेंट यहां पे निकल के आया, union budget will help in implementing national education policy. तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने बोला कि जो यूनियन बजट है 2022-23 का, it will be of great help in implementing the national education policy. Ground level पे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को इंप्लीमेंट करना बजट काफी मदद करेगा। कैसे मदद करेगा? तो बजट में अनाउंस की गई है नेशनल डिजिटल यूनिवर्सिटी। क्या है देखिए, आज की डेट में एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में सीट की शॉर्टेज है। फॉर एग्जाम्पल जितने भी बच्चे पढ़ने वाले हैं और जितनी ओवरऑल सीट्स की अवेलेबिलिटी है, मिसमैच है, अवेलेबिलिटी कम है और बच्चे पढ़ने वाले ज्यादा हैं। दूसरा, ये जो बच्चे पढ़ने वाले हैं वो प्राइवेट कॉलेजेस में फीस नहीं दे पाते, इनके पास इतने पैसे नहीं है। तो इन दोनों ही प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करने के लिए जो नेशनल डिजिटल यूनिवर्सिटी है जिसमें ऑनलाइन एजुकेशन प्रोवाइड की जाएगी, अगर आपके पास बस एक इंटरनेट कनेक्शन है और प्रॉपर सॉफ्टवेयर हार्डवेयर है तो आप ऑटोमेटिकली अपनी पढ़ाई घर बैठे कर सकते हो। यूनियन बजट 2022-23 में क्या क्या पॉजिटिव इंपैक्ट है एनईपी के ऊपर, इसके लिए एक वेबिनार हुआ। उस वेबिनार में मोदी जी ने पांच एस्पेक्ट्स के ऊपर बात की एजुकेशन सेक्टर की। पहला है यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ क्वालिटी एजुकेशन, दूसरा स्किल डेवलपमेंट, तीसरा अर्बन प्लानिंग एंड डिजाइन, चौथा इंटरनेशनलाइजेशन और पांचवा एवीजीसी, मतलब animation, visual effects, gaming, comic. In particular पांच मेथड्स के थ्रू नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट किया जाएगा। डिजिटल कनेक्टिविटी पे एक एक्स्ट्रा फोकस माना जा रहा है और इसीलिए एजुकेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे कि e Vidya, one class one channel, digital labs और डिजिटल यूनिवर्सिटी, इन सबको इंडिया के अंदर सेटअप किया जा रहा है एक मिशन मोड में। देखिए ये जो पर्टिकुलर पॉइंट्स है ना, ये आपको एजुकेशन सेक्टर में इंडिया में क्या-क्या हो रहा है वहां पे आप लिख सकते हो, अगर मेंस में या ऐसे में रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ जाता है तो वहां पे आपको ये बताने की जरूरत नहीं कि मोदी जी ने ये सब अनाउंस किया है। आप ये बता सकते हो कि यूनियन बजट 2022-23 में नेशनल डिजिटल यूनिवर्सिटी जो बन रही है वो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के पॉइंट्स को तेजी से इंप्लीमेंट कर सकती है। यहां पे मोदी जी आ जाते हैं तो चीजें पॉलिटिसाइज हो जाती है। आपको एग्जाम में पॉलिटिशियंस के नाम हटा के आंसर्स लिखने हैं, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट क्या बताया जा रहा है कि एजुकेशन इन मदर टंग पे फोकस किया जा रहा है। मोदी जी ने बोला कि चाहे मेडिकल एजुकेशन हो चाहे टेक्निकल एजुकेशन हो, जिस हद तक पॉसिबल है लोकल एजुकेशन में ये पर्टिकुलर पढ़ाई होनी चाहिए। कक्षा पांच तक, इनफैक्ट कक्षा आठ तक, और हो सके तो कक्षा आठ के बाद भी अगर मेडिक मदर टंग में एजुकेशन प्रोवाइड करी जा सके तो बिल्कुल प्रोवाइड की जाए। थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला को यहाँ पे प्रोटेक्ट किया गया है और ये बोला गया है कि भाई किसी के ऊपर कोई भी भाषा इंपोज करने की जरूरत नहीं है। तो थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला के अंदर जो आपकी लोकल लैंग्वेज है, जो आप मदर टंग है, उसको आप पहले चुन सकते हो। उसके बाद एक भाषा इंग्लिश हो गई और तीसरी हिंदी हो गई। तो इसमें किसी के ऊपर ये इंपोजिशन नहीं रहेगा कि नहीं भाई उसको उसकी लोकल लैंग्वेज में नहीं पढ़ना है, कोई और लैंग्वेज उसको सिखाई जाएगी, ऐसा जरूरी नहीं है। लेकिन तीन लैंग्वेजेस सीखना जरूरी है ओवरऑल एक बच्चे के लिए, उसके डेवलपमेंट के लिए, मेंटल, फिजिकल और लॉन्ग टर्म में बाहर जाके वो दुनिया में सर्वाइव करे, इस चीज के लिए। ठीक है भाई, तो ये ओवरऑल चीज है यहाँ पे। अच्छा, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के अंदर राज्य की सरकारों को एक एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी बना दी गई है, थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला है, कौन सी कक्षा तक किस पर्टिकुलर भाषा में पढ़ाई लिखाई करी जाएगी, लोकल लैंग्वेजेस में पढ़ाई लिखाई किस पर्टिकुलर स्टैंडर्ड तक करवाई जाएगी, इसकी प्रिसाइज नियम कानून ग्राउंड लेवल पे राज्य की सरकारें बनाएंगी, उसमें केंद्र की सरकार इंटरफेयर नहीं करेगी। नेक्स्ट, इंडिया और फ्रांस ने मिलकर अफगानिस्तान और यूक्रेन क्राइसिस के इशू को डिस्कस किया। External affairs minister S Jaishankar साहब बैठ के फ्रेंच काउंटर पार्ट, फ्रेंच के external minister Jean Yves Le Drian से बातचीत कर रहे थे। उन्होंने की रीजनल और ग्लोबल इश्यूज जैसे कि इंडिया you relationship, Afghanistan की सिचुएशन, ईरानियन न्यूक्लियर डील और यूक्रेन क्राइसिस के ऊपर बैठ के बातचीत की। फिर उन्होंने बोला कि भाई मल्टीलैटरलिज्म के प्रिंसिपल फॉलो होने चाहिए, रूल बेस्ड ऑर्डर फॉलो होना चाहिए, सिक्योरिटी काउंसिल्स में बातचीत के हिसाब से चीजों को इंप्लीमेंट करना चाहिए। इंडिया ईयू रिलेशनशिप के बारे में यहाँ पे बातचीत हुई। फ्रांस के पास प्रेसिडेंसी आ गई है यूरोपियन यूनियन के काउंसिल की एक जनवरी को, तो फ्रांस की प्रेसिडेंसी के अंदर कैसे इंडिया और यूरोपियन यूनियन एक दूसरे के साथ ज्यादा इंटरैक्ट कर सकते हैं, कोऑपरेट कर सकते हैं, कोऑर्डिनेट कर सकते हैं, इस चीज के ऊपर यहाँ पे बातचीत हुई। फिर इस ईयू फोरम में इंडो पैसिफिक पार्क्स पार्टनरशिप की भी बात हुई। अब इस इंडो पैसिफिक पार्क्स पार्टनरशिप में क्या होगा, तो इंडो पैसिफिक रीजन में कैपेसिटीज बिल्ड करना, प्रोटेक्टेड एरियाज एनवायरनमेंट की इनको प्रोटेक्ट करना, फिर इंडिया और यूरोपियन यूनियन के टाइज को फ्रेंच प्रेसिडेंसी के अंदर आगे लेके जाना, if possible free trade and investment agreements के ऊपर काम को तेज करना, इंडिया ईयू कनेक्टिविटी पार्टनरशिप को इंप्लीमेंट करना। फिर नेक्स्ट, इंडिया फ्रांस के बीच में स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप लेके आना, साथ साथ इंडिया और यूरोपियन यूनियन के बीच में स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप लेके आना। और ये कैसे आएगी? ट्रेड और इन्वेस्टमेंट के थ्रू, डिफेंस और सिक्योरिटी रिलेशन के through, health, education, research, innovation, energy, climate change, इन सब में जब पार्टनरशिप होगी तब आएगी।
फिर भाई India France road map on the blue economy and ocean governance, इसको भी यहाँ पे अडॉप्ट किया इंडिया और फ्रांस ने मिलके, ताकि भाई ब्लू इकोनॉमी मतलब कि ओशंस की इकोनॉमी, और ओशंस को बहुत चीजों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, ट्रेड के लिए इस्तेमाल किया जाता है, कॉमर्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ओशंस को नेवी ड्रिल्स के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, मैरीटाइम सिक्योरिटी के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ग्राउंड वाटर में मतलब ओशनिक डेप्थ्स में जाके माइनिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो इन सारी चीजों में, चाहे वो इंस्टीट्यूशनल हो, इकोनॉमिक हो, इंफ्रास्ट्रक्चर हो, साइंटिफिक हो, इंडिया फ्रांस आपस में एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट करेंगे। पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट की यहाँ पे बात हुई है। इंडिया और फ्रांस जल्दी ही एक joint declaration of intent in the area of sports sign कर सकते हैं। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में long standing cooperation, administrative reforms को कैरी आउट करना, अफगानिस्तान ईरानी न्यूक्लियर डील और यूक्रेन के इश्यूज के ऊपर बातचीत करना, इन सब चीजों में इंडिया और फ्रांस के मिनिस्टर्स ने बैठ के आपस में बातचीत की है। GS paper two international relations में न्यूज आपको काम आएगी। तो अगली न्यूज है कि भाई पुतिन जल्दी ही रिकॉग्नाइज कर देंगे यूक्रेन की रेबल टेरिटरीज को इंडिपेंडेंट। अगर आप नक्शा देखें यहाँ पे, तो इन नक्शों में ये जो दो टेरिटरीज आपको नजर आ रही है ना, यहाँ और यहाँ, यहाँ पे रेबल्स डोमिनेट करते हैं। ये रेबल्स प्रो रशियन है, इन रेबल्स को रशिया की तरफ से सपोर्ट मिल जाता है तो इतने लंबे समय से सस्टेन कर पा रहे हैं इस जंग में। अब ये रेबल्स बहुत लंबे समय से रशिया के व्लादिमीर पुतिन से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि भाई आप हमें इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दो। अब तक जो कुछ भी हो रहा था वो मिन्स्क प्रोटोकॉल के हिसाब से हो रहा था, लेकिन शायद अब कुछ ऐसी न्यूज निकल के आ रही है कि जल्दी ही व्लादिमीर पुतिन ओवरऑल इन इलाकों को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर देंगे। और ऐसा व्लादिमीर पुतिन ने फ्रेंच प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रॉन और जर्मन चांसलर ओलाफ शोल्स को फोन के ऊपर बताया। और सुनने में यह आया कि फ्रेंच प्रेसिडेंट और जर्मन चांसलर दोनों ही यहाँ पे काफी नाराज हो गए हैं रशिया से। बट इन एनी वेज, इस कीव और रशिया की कॉन्फ्लिक्ट में, यूक्रेन और रशिया की कॉन्फ्लिक्ट में जो मीडिएटर्स हैं फ्रांस और जर्मनी, ये मीडिएटर्स ज्यादा कुछ पाते नजर नहीं आ रहे हैं। कल की डेट में रशिया अगर इन इलाकों को ऑटोनॉमस प्रूव मतलब डिक्लेयर कर देता है, इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर देता है, तो ओवरऑल वेस्टर्न सेक्टर यहाँ पे ज्यादा कुछ खास कर नहीं पाया। फ्रांस और जर्मनी को यहाँ पे लूजर्स और पुतिन को यहाँ पे विनर माना जाएगा। और एक प्लेयर के लिए सबसे ज्यादा बुरा लगता है वो है यूक्रेन, क्योंकि यूक्रेन बेचारा बेकार में ही पिसा हुआ है। यूक्रेन 2014 से पहले प्रो रशिया था, 2014 के बाद यूक्रेन में प्रो वेस्टर्न गवर्नमेंट आ गई। जब से प्रो वेस्टर्न गवर्नमेंट आई है, यूक्रेन का क्रीमियन पेनिनसुला रशिया छीन चुका है। और अब ये दो ईस्टर्न टेरिटरीज भी रशिया अगर इंडिपेंडेंट करवा देता है, जिसको आप बोलते हो यूक्रेन की सेपरेटिस्ट डोनेट्स्क और ल्यूगांस्क टेरिटरी, तो यूक्रेन के लिए एक इंटरनेशनल ह्यूमिलिएशन होगा। एक बहुत बड़ी मिस्टेक होगी 2014 की, जब वो बहुत हद तक प्रो वेस्टर्न हो गए थे। यूक्रेन को लगा था कि वो प्रो वेस्टर्न हो जाएंगे, नाटो ज्वाइन कर लेंगे, रशिया उनका कुछ नहीं कर पाएगा, लेकिन रशिया यहां पे बहुत कुछ कर पा रहा है।
ओवरऑल क्रेमलिन से ये स्टेटमेंट में निकल के आ रहा पुतिन की तरफ से कि यूक्रेनियन सोल्जर्स मिलिट्री एग्रेशन कर रहे हैं डॉनबास रीजन में, सिविलियन पॉपुलेशन की मृत्यु हो रही है। अभी ही एक अनशेड्यूल्ड मीटिंग हुई क्रेमलिन ने और वहां पे व्लादिमीर पुतिन के सपोर्टर्स ने उन्होंने बोला कि हाँ बिल्कुल इन इलाकों को आप इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दो। तो डोनेट्स्क पीपल रिपब्लिक और लुहांस्क पीपल रिपब्लिक, यहां पे जो इलाके हैं जिन इलाकों में रशियन रेबल्स की चलती है, इनका नाम क्या है? तो United Armed Forces of Novo Russia. ये अनरिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल यूनियन है नोवो रशिया, न्यू रशिया। ये ऑब्वियसली बात है रशिया से मिल जाना चाहते हैं। अभी सीधे सीधे रशिया से मिल नहीं सकते क्योंकि रशिया के लिए इंटरनेशनल ह्यूमिनेशन होगा, तो ये इंडिपेंडेंट बन जाएंगे। कल की डेट में रशिया से ही मिलने वाले हैं। तो उसमें DPR first army corps, LPR second army corps, इन सबको गवर्नमेंट ऑफ यूक्रेन ने टेररिस्ट ग्रुप डिक्लेयर कर रखा है। अब यूक्रेन तो टेररिस्ट ग्रुप डिक्लेयर करेगा ही ना, ये पूरा का पूरा इलाका यूक्रेन का। अब इस इलाके में कुछ लोग खड़े हो गए और उन्होंने बोला हम यूक्रेन के साथ नहीं है, तो यूक्रेन को तो लगेगा ना कि भाई हमारी टेरिटरी जा रही है, तो वो तो रोकने की कोशिश करेंगे ही। तो यूक्रेन की फोर्सेस इन इलाकों में रशियन रेबल्स के साथ लड़ रही हैं। रेबल्स बोल रहे हैं रशिया को कि हमें इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दो। मोस्ट प्रॉब्ली पुतिन यहाँ पे ये अनाउंसमेंट कर ही देंगे। GS paper two international relations में न्यूज आपको काम आएगी। आखिरी news, Pakistan introduces new law targeting social media users. Pakistan की सरकार एक नया साइबर क्राइम लॉ लेके आई जिसमें जो सोशल मीडिया यूजर्स हैं उनको पांच साल तक की सजा हो सकती है अगर वो मिलिट्री, जुडिशरी या पब्लिक ऑफिशियल्स के अगेंस्ट कुछ भी उल्टा सीधा बोलते हैं। मतलब फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के ऊपर यहां पर रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए हैं पाकिस्तान के अंदर। पाकिस्तान को ऑलरेडी मीडिया वर्कर्स के लिए काफी डेंजरस बताया जाता है। यहां पे इमरान खान की कैबिनेट ने इस नए साइबर क्राइम लॉ को अप्रूवल दे दिया है, प्रेसिडेंट ने भी इसको ओवरऑल अप्रूवल दे दिया है। हालांकि 90 दिन के अंदर इसको पाकिस्तान की पार्लियामेंट से पास कराना है, बट ऐसा कहा जा रहा है कि इसको पास करा लिया जाएगा। तो सोशल मीडिया नेटवर्क्स के ऊपर, ट्रेडिशनल मीडिया आउटलेट्स के ऊपर अगर सरकार के अगेंस्ट, जुडिशरी के अगेंस्ट, पब्लिक ऑफिशियल्स के अगेंस्ट ज्यादा कुछ बोला जाता है तो उसको सेंसर कर दिया जाएगा, उसको ब्लॉक कर दिया जाएगा। कोई भी company, association, body of persons, individual person सरकार के ऑफिशियल्स, जुडिशरी और आर्मी के अगेंस्ट ज्यादा कुछ ओपनली नहीं कर सकता है। अगर ऐसा करा तो पकड़ के जेल में डाल दिया जाएगा। रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई हैं, सेंसरशिप टाइप की इंपोज कर दी गई है। और इसके अगेंस्ट जो पाकिस्तान का फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट है वो क्या बोल रहा है कि ये अमेंडमेंट्स ड्रैकोनियन है, ये फ्रीडम ऑफ प्रेस और एक्सप्रेशन को ब्लॉक करते हैं, ये डिसइंफॉर्मेशन, मिस इंफॉर्मेशन को टैकल करने के नाम पे बनाए जा रहे हैं, बट एक्चुअली में ये जर्नलिस्ट की इंडिपेंडेंट फ्रीडम को वायलेट करते हैं। GS paper two international news में न्यूज आपको काम आएगी। So thank you for watching friends. आज की डेट में इतने ही डिस्कशंस थे। वीडियो को लाइक और शेयर किए बिना मत जाइएगा। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। And if possible for you friends, please click the join button. Have a great day, good bye.